नमस्कार, VK news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राखी लांबा। एक बारगी कुत्ते की दुम सीधी हो सकती है पर pakistan कभी नहीं सुधर सकता। आलम यह है कि अगर pakistan गला फाड़कर भी चिल्लाए कि मैं शरीफ हूं, नसें भी काट ले और आंखों से दरिया भी बहा ले, तब भी उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। जी हां, अफगानिस्तान में taliban की मदद करने को लेकर pakistan हमेशा ही शक के घेरे में रहा। अफगानिस्तान ने कुछ पासपोर्ट की तस्वीरें भी जारी कर दुनिया को बताया कि pakistan झूठ बोल रहा है। इस बार फिर से pakistan एक बार फिर बेनकाब हो गया। दरअसल पंजशीर के विद्रोही नेता अहमद मसूद ने दावा किया है कि पंजशीर के लड़ाकों ने pakistani jet को मार गिराया है। उन्होंने ट्वीट करते हुए एक तस्वीर को शेयर किया और लिखा कि pakistani जेट प्लेन जिसे शेर के शावकों ने मार गिराया, रेजिस्टेंस पंजशीर। pakistan की दखलंदाजी को लेकर ईरान भी गुस्से में है। ऐसे में इमरान को भारी कीमत भी चुकानी पड़ सकती है। आपको बता दें कि अफगानिस्तान में एक तरफ taliban नई सरकार के ऐलान की तैयारी में है, वहीं दूसरी तरफ पंजशीर के लड़ाके taliban के सर पर चढ़कर तांडव कर रहे हैं। taliban पंजशीर पर कब्जे का दावा भी कर चुका है, लेकिन पंजशीर की ओर से अब तक आए बयानों से लगता है कि taliban सिर्फ झूठ फैला रहा है। दुनिया को दिखाने के लिए कोशिश में लगा हुआ है कि अफगानिस्तान में सब ठीक हो रहा है। taliban के दावों से परे रेजिस्टेंस फोर्स के मुखिया अहमद मसूद का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि जिस दिन taliban पंजशीर को जीत लेगा उस दिन घाटी में मेरा आखिरी दिन होगा। वहीं पंजशीर में तालिबानी कब्जे को अहमद मसूद ने सिरे से खारिज किया है। उनका कहना था कि ये pakistan और वहां की मीडिया की साजिश है, taliban से उनकी जंग जारी है। पहले pakistan का ड्रोन और अब जेट। ऐसे में सवाल यह है कि pakistan आखिर कब तक झूठ बोलता रहेगा। फिलहाल मेरे साथ इतना ही। तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए VK news. नमस्कार।